हेलो फ्रेंस आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने आधार काड में एड्रस का करेक्शन कैसे कर सकते हैं जैसे कि आपके आधार काड में पता का नाम गलत हो गया है या पते का नाम गलत हो गया उसे आप सही करना चाहते हैं या पर एड्रस गलत हो गया उस के स्क्रीन पर कि इसके लिए किसी भी ब्राजर को ओपन करेंगे तो यहां पर मैं क्रोम राजर को ओपन कर लेता हूं है और सर्चवार में टाइप करेंगे यू आई-डी-ए-ई-ई-ई-टाइप करने के बाद सच करेंगे अब आपके सामने पहले नमर की वेबसाट आ जाएगी uidi.gov.in तो इस पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा यहाँ पर हम नीचे स्कॉल करेंगे इस कॉल करने के बाद यहाँ पर आपको सेक्शन मिल जाता है अपडेट आधार का इसके नीचे आपको बहुत सारी ओप्सन देखने को मिल जाते हैं और इस पेज का लिंक आपको वीडियो के डिस्कॉप्शन मिल जाएगा वहां से क्लिक करके आप डारेक्टली इस पेज पर आ सकते हैं और यहाँ पर आपको आप्सन मिल जाता है लोग इन का हम इस पर क्लिक करेंगे अब आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफिस आजाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं एंटर आदार यहाँ पर अपना आदार नमबर टाइप करेंगे नीचे आपको कैप्चा कोड देखने को मिल जाता है कैप्चा कोड फिल करेंगे और नीचे आपको option लिएता है send OTP का इस पर click करेंगे send OTP पर click करते ही आपके आदार से registered more number पर OTP आएगा उस OTP को यहाँ पर type करेंगे OTP type करने के बाद login के option पर click करेंगे अब आपके सामने कुछ इस्तरीकस interface आजाएगा यहाँ पर आप देख सकते है services यहाँ पर आपको आदार kaard से related सारी services देखने को मिल जाती हैं यहाँ से आप अपनी आदार काard को देख सकते हैं नीचे आपको option लिएता फिलिप आदार card का तो इस पर click करके आप back Tag देख सकते हैं तो यहाँ पर हमिए अपने आधार काड में address change करना तो यहां पर आपको option लियाता update आधार online तो इस पर click करेंगे click करने के बाद यहां पर आपको option लियाता proceed to update आधार पर इस पर click करेंगे इसके बाद आपके सामने कुछ इस्तरीकर से current details जो भी आपके आधार काड में current address है वो यहांसे आप देख सकते हैं अब हम नीचे scroll करेंगे scroll करने के बाद यहां पर आपको देखने को मिल जाता details to be updated जो भी अपने आधार काड में चेंज्ड करना चाहते हैं तो सन ओफ टाइप करेंगे उनके पिता का नाम टाइप करेंगे किसी लड़की के आधा का न स्टा करेंगे तो रीकत कर लेंगे कि kullida है không दो ऐटोमेटिकली टाइप होकर आ चुका है कई वार क्या होता है ये नाम गलत हो जाता है तो इसे Tian lightly ठीक लेंगे नीचे आपको मिल जाता है जो भी आपका टावर है या पर कोई भी फेमर्स जगह है वो यहाँ पर टाइप करेंगे टाइप करने के बाद जो भी आपके एरिया का पिन कोड को टाइप करेंगे नीचे आपको आपको मिल जाता है जो भी आपकी डिस्टेक है वो यहां से चूज करेंगे नीचे आपको मिल जाता है इस आपकी जो भी स्टेट है वो यहां से चूज कर लेंगे पूरा एड्रस फिल कर लेने के बाद नीचे आपको ऑप्स मिल आता है Select Valid Supporting Document यहां पर आपको आधर कार्ड में correction के लिए document को upload करना है तो इस पर क्लिक करके अपने document को चुल लेंगे द्राइवि लेसंस भी upload कर सकते हैं यहां से आप landline का विल भी upload कर सकते हैं नीचे आप देख सकते हैं vehicle registration certificate भी आप upload कर सकते वो अपलोड कर सकते हैं और water will upload कर सकते हैं तो यहां पर मैं water ID card को चूज कर लेता हूं चूज करने के बाद okay के option पर किलिक करेंगे document को choose करने का बाद नीचे आपको option मिल जाता है view details and upload document का जहां से अपने document को upload करेंगे तो इस पे click करेंगे click करने का बाद continue to upload पे click करेंगे अब आपके सामने इस तरीके के option आ जाएंगे यहापर आप देख सकते camera अगर आप currently photo खीचना चाहते हैं क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीकर से इंटरफेस आ जाएगा यहाँ पर आप देख सकते new address जो भी आपने नए address टाइप किया वो यहाँ से आप देख सकते हैं अगर इसमें भी कोई गलती होगी तो यहाँ पर आपको option मिल आता है रजदा को सब्सक्राइब करेंगे यहाँ पर आपको कट्रेमें कडि एना पर Сам करेंगे वाद इस थे करने लिए डौ को हनो करेंगा क्लिक करेंगे क्लिक करने के यहे बैदि केको सामट में कूछ इसलिक किनों को मिल जाते हैं जैसे credit card, debit card, wallet, net banking, paytm, तो यहांस में debit card से payment करना चाहता हूं उस पर click कर लेता हूं click करने के बाद जो भी आपकी card की details है यहां पर fill करेंगे card number type करेंगे expiry date type करेंगे जो भी आपका cvv number है वह यहां पर type करेंगे यहां पर name on card जो भी आपके card पर नाम पढ़ा हुआ वह टाइप करेंगे टाइप करने के बाद यहां पर tenant condition को accept करेंगे accept करने के बाद यहां पर आपको option लिया था proceed का इस पर click करेंगे प्रोशीड के option पर click करते ही आपके account से 50 रुपे कट जाएंगे और आपके आधार काड की address चेंज होने की request संबिट हो जाएगी तो इस तरीके से आप अपने आधार काड में address चेंज कर सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लिए तो वीडियो को like करें शेयर करें और ऐ ऐसी टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चनल को subscribe जरूर करें